हेलो एवरिवन तो कैसे आप सभी तो आज की वीडियो में डिसकस करेंगे कि जो पासिंग क्राइटेरिया है जो पासिंग मार्क्स है आपके सेकिंड और फोर सैमस्टेगे जो एनपी वाले बच्चे है उनका पासिंग मार्क्स आखिर है क्या तो आप सभी पता होगा आपका प्लस त्योरी का एक्जाम भी आपका सुरू होने वाला है तो इन दोनों को मिला के आपको कितने नंबर लाने है या अलग आपको कितने नंबर लाने है तो अच्छी वीडियो में डिसकस करेंगे और उससे पहले आप समय एक चीच बोलना चाहूँगा कि अगा आप चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए लाइक करना और बूलना तो देखिए एक चीज में आपको किलियर कर देता हूं जितने भी यह वीडियो सिरफ बाले बच्चों के लिए बाकि कोई भी स्टुडेंट जिन्होंने 2022 से पहले एडिशन लिया है वो इस वीडियो को न आप देगे यह वीडियो अभी उन स्टुडेंट के लिए जो अभी करेंट में सेगिंड और फोर सेमस्टर से हैं जो नपी वाले बच्चे दो जा बाइसो त्रीश बैच की बात कर ले तो सब को भी पता है खेल क्या चल रहा है लॉग इन में प्रॉब्लम बच्चा जाता ह है आपका नौर्थ केंपस नौर्थ केंपस में जाने के बार फिर बापस आता फिर दो ही पोटर पर प्रॉब्लम सुरू हो जाती है यह तीन से चार्ड रीजन की वैससे होता है आप डीटेल गलत है या आपने कोई डाला हुआ इसके आपका पोटर लॉगिन नहीं हो पाता तो उसके लिए मैं एक जीच कहूंगा पासफट फॉर्गर कीजिए अगर आपका अकाउंट भी डिसेबल हो जाता है अब सबसे बड़ी बाद सब पासिंग मार्क साकिर है क्या क्योंकि काफी इस स्टूडेंट है जिनका इंटरन अच्छा नहीं किया अभी तो मैं एक स्ट चीज कहना चाहता हूं कि पासिंग मार्क साथ मैं आपको अच्छे समझा देता हूं फिर मुझे लगता उसके आपको प्रॉब्लम नहीं होगी सिंपल सी कहानी है इस पासिंग क्राइटेरिया को लेकर 40 परसंट आपको लेकर आने हैं या थेओरी के एक्जाम में लेकर आने मतलब की जिसमें 75 अबर काज़ता है उसका बेटेग आपके आनें में 2015 आर降哇 को यो समसपलमा को इस्के नंबर मिलते हैं ऐसका बेटेज कैसे मैं-सम आपका होता है त्वंटीफाइव मार्क्स का लगता है या तो आप इंटन असेस्मेंट में लेकर आ रहे हो या आप ठीओरी में लेकर आ बडिली भी स्वित्याले जब आपका रिजल तैयार करता है तो आपके द्वारा जो भी इंटन रस्मेंट में नमबर आये उनको एड कर देता है यानि यह थियो के एंटन रस्मेंट के गजाम के दूनों को प्लस करके सौन द्वां को करता है चाली तो आप उसका निकाल लीजिए और 25 परसेंट से कितना बीटेज हो गया आप जो लीजिए मेरे ख्याल से बेटेज आपकाा आठ या नौ नमबर आप कर सकते हो तो साथ नंबर आपके बनते हैं तो साथ नंबर यह हो गए 25 में अगर मिलना बेटेज अब आया तो थियोरी का एक्जाम 90 नंबर का है और 90 में समझा लीजिए आप पेपर में नंबर लेकर आए 90 में से 50 नंबर 55 नंबर ठीक है और उसके बाद जो उसका जो बेटेज लगेग कि इन दोनों को मिला के आपको 40 परसेंट नंबर लेकर आने हैं अगर आपको सब्जेक्ट को किलियर करना है तो अब ऐसी कंडिशन में उस्टूडेंट का क्या जिन स्टूडेंट नहीं दिया यह जो स्टूडेंट इंटरनल में फेल हो गए उनका क्या होगा इसको भी लेक सेक्षन होता, प्र चेहते हो आपके तूटोरियल होता एक प्रीक्तिकल होता है जबकि यह दोनों छीज़ें है उस्टूरियल ना तुटोरियल प्रीक लिए ना ही ताdar रोता है जो कि थेहोरी का ग्रेडिंग या और बटक आपसда थेहोगो तो स्टुटोरियल में आंगा चैनल कि दो जय दिया होगा रदे लिए वैधने करता कि he वह best users प्रीजिंट दृख त्यृचिंज माज़खा और किसे पूल्प इसनों पहते हैं अउस् cosas है वीडियो थोड़ी से लंब्ली हो जाएगी अच्छे Each आप माली जो इसकी ग्रेडिंग होगी वह भी हंडर में से ही होगी क्योंकि ऐसा कहीं रूल नहीं है कि अगर आपने इंटर्समेंट नहीं दिया तो फेल हो जाओगे नहीं नहीं देकर आयों 40 निंबर से जादा लेकर आ सब्जेक्ट में पास हो जाओगे अगर आपने इंटर्समेंट दिया हो या नहीं दिया हो अब आपको इंटर्समेंट के दस नंबर आपको मिल गए तो इसमें एड हो गए सब्जेक्ट में निकल गए अब काभी स्कूप्ट केहते हैं कि सर फिर ऐसा क्यों होता है कि मानलीचम पास होगा इंटर्नल में या पर या या आपका टीउ में अमारे एफ लेकि तो अगर एसको रिजन आती है तो पहले देखिए आपका सो ने कर आगर यार सो कर रहा है तो तो ऐसी कंडिशन में एक ही वो होता है कि आपको उस थियोडी का एक्जाम को दुबार से देना पड़ेगा मान लीजिए अगर नीचे जाओगे आपका जो सेक्षन होता रिजट वाला अगर बिलैंक है तो यानि आपका किसी भी बैग नहीं है आप उस सब्जेक को किलिए कर सब्जाने वाला हूं सर मैं नहीं नहीं दिए मैं पोटल लॉगिन नहीं नहीं कर दो पाया अगर मैं त्योरी में अच्छा देता हूं कि आप पास हो जाओगे 40% नमबर आप लग से बना की चलिए सब्सक्राइब दोनों को मिला के मिलेंगे जिसने दे दिये क्योंकि तेकि मैं आपको इस चीज बता रहा हूं एक स्टुडेंट ने बहुत अच्छा इंटरन र इंटरनल में पास है अगर थ्योरी में पास हो जाते हो इंटरनल में फेल अगर दोनों को मिला को फोर्टी परस ने नीचे रहता है ऐसी घंडिसन आपको वह यह आने का सिंपल रिजन यह है कि आप फेलो अब यह मत कहना सल्प मेरे पी आर में एफ या टीउ में अप यू मे और आपको tutorial में कैसे करता है इसकी जानकारी नहीं है उनकी कैलकुलेशन वही जाने है वाकी मैंने आपको बता दिया कि दोनों को मिला के करोगे तो 100 में से 40 परसेंट है अगर सिंगल से करोगे तो 75 में से आपके 40 परसेंट बनेंगे बट 40 परसेंट आपको लेकर ही आने हैं इतना आप नोड करके रख लिए आपके दोनों को मिला लीजिए अगर आप अच्छा करके आईए निकल जाओगे इंटल एसमेंट कि जवर नहीं और आपने इंटल एसमेंट का तो नेक्स सेमस्टर में वह जो इसमेंट विदिए और उपको बता दीए और हाँ एक स्टोर्ट यह भी कहते हैं नंबर का मारे सरा हम फेल होगा है फेल पासते कोई मतलब नहीं है अभी फेल कैसे होगा है अभी तो थेयोरी का एक्जाम आपने दिया नहीं पता थेयोरी में आप 80 नंबर लेकर आ रहे हैं तो बोलने वाली बात है ठीक है तो बस इतने ही अब होता क्या है अभी आज के टाइम पर क्या हो रहा है जैसी यह लागू हुआ है तो इंटर्नल एससमेंट में भी आइसा एक्शली 40 परसेंट नों जोड़े और जो जो क्यालकुलेशन होती है वह 40 परसेंट की होती है बेसे का आप अलग अलग पास हो रहे हो पर जो मेन क 40 परसेंट से होगी दोनों को मिलाकर ही आपको पास होना था अगर एक एक सेक्शन नहीं है आपके इंटर्नल मेंट का तो थियोरी कोई एक्जाम आपको चेले लेना होगा फिर आप सब्सक्राइब से निकल जाओगे पास हो जाओगे ठीक है